हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest for wealth में। दोस्तों बात करेंगे मार्केट कैसा रहेगा हमारा अपकमिंग वीक में, और कोई स्टॉक देखेंगे जो इस वीक में हमें बढ़िया पैसा दे सके। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। गाइज अगर आप अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं Paytm Money में तो आप करवा सकते हो। यहाँ पे बहुत बढ़िया अभी ऑफर चल रहा है, लाइफ टाइम के लिए आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट मिल रहा है, यानी कोई भी ए एम सी आपको नहीं पे करना है। सिर्फ इनका जो मंथली चार्जेस होता है तीस रुपये या पैंतीस रुपये वही आपको लगने हैं। इसके भी होते हैं, ये जो होते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके प्लेटफॉर्म जो आप यूज़ कर रहे हो उसके पे करने पड़ते हैं। और Brokerage की अगर बात करें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ दस रुपये Brokerage यहाँ पे करने, दस रुपये पर ऑर्डर। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो Paytm Money में अकाउंट ओपन करवाने के लिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट प्रोसेस कर सकते हो। अगर आप हमारे लिंक से अकाउंट ओपन करवा रहे हो तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी ऐड कर लेंगे। चलिए अभी हम बात करते हैं अपकमिंग वीक में मार्केट कैसा रहेगा, लेकिन उससे पहले जो हमने लास्ट वीक में वीकली एनालिसिस किया था वहाँ पे आप सबको दिया था एक स्ट्रैंगल बनाने के लिए। मिशन सक्सेसफुल, आपका स्ट्रैंगल पूरी तरीके से वर्क किया है हमारा। अगर हम देखेंगे ये लेवल हमारे पास था एक आ, नीचे का, और ऊपर का लेवल था हमारे पास ये सेवनटीन थाउजेंड का, और नीचे का हमारे पास था sixteen thousand one hundred fifty का। सक्सेसफुली वर्क किया है हमारा वो लेवल। अगर वन डे के टाइम फ्रेम पे भी हम आ जाए तो ये वन डे का टाइम फ्रेम है। आप देखोगे कि ये जो टेस्ट हुआ है ये आज टेस्ट हुआ है, कल हमारा मार्केट जो है वो क्लोज ऊपर ही हो गया था, तो हमें सक्सेसफुली एकदम सेफली तरीके से इसमें पैसा मिल गया था। हाँ, यहाँ पे अगर आप देखोगे ये कैंडल हमारा ऊपर ही क्लोज हुआ है, कल का जो था एक्सपायरी का कैंडल, तो बहुत अच्छा पैसा इसमें ऊपर भी और नीचे भी हमें मिल गया। हमारा रेंज हमने काफ़ी बड़ा बना लिया था क्योंकि हमें लग रहा था कि मार्केट बाउंस बैक कर गई तो दिक्कत करेगा। सेम अगर हम बात करें कि हमने यहाँ पे हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी में भी बनाया था, और बैंक निफ्टी में भी हमने ऊपर के लेवल्स थोड़े से बड़े ले लिए थे, और सॉरी यहाँ पे नहीं था हमारा लेवल, यहाँ पे थर्टी सेवन थाउजेंड पे था, राइट, थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास लेवल था। तो ये भी सक्सेसफुली वर्क कर लिया है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बहुत सुंदर मूव हमें देखने को मिल गया है, और काफ़ी हद तक हमारा स्ट्रैंगल जो है नीचे की तरफ से भी सेफ रहा, ऊपर की तरफ से भी सेफ रहा। अभी अगर हम बात करें, अभी एक यहाँ पे छोटी सी परेशानी है कि अब भाई हमें आ, इतना बड़ा रेंज, छोटी सी परेशानी नहीं कहेंगे, छोटी सी खुशखबरी है कि अब हमें इतना बड़ा रेंज बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट ने अपना रेंज चेंज कर लिया है। लास्ट इतना बड़ा रेंज क्यों बनाना पड़ा था, क्योंकि मोमेंटम बहुत बड़े बड़े हो रहे थे।
अभी अगर हम बैंक निफ्टी की मोमेंटम को ध्यान में रखें तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे, सॉरी वन वीक का मैं लगाऊंगा, वन वीक का हम मोमेंटम देखेंगे। आ, एक गलती कर दिया हमने यहाँ पे, बट एक बार इसको बैक कर देता हूँ मैं। आ, ये कैंडल जो देख रहा था, हाँ ये लेवल था हमारा, और ये था ये था thirty seven thousand five hundred के आसपास। मैं जो कैंडल देख रहा था वो डेली टाइम फ्रेम पे देख रहा था, इसकी वजह से आपको परेशानी हुई। हाँ, अब ये हमारा लेवल था, इस तरह से हमारा स्ट्रंगल रहेगा, देखने को मिलेगा। ये हमारा पूरा वन वीक का कैंडल है ना। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे हमारा रेंज अब थोड़ा सा लास्ट वीक में क्या था, बहुत बड़ा था। लास्ट वीक में हमारा रेंज था अप्रॉक्स अप्रॉक्स बैंक निफ्टी ने जो मोमेंटम किया था वो किया था भाई थ्री थाउजेंड पॉइंट का। लेकिन इस वीक में हमारा बैंक निफ्टी ने जो मोमेंटम किया है वो किया है सिर्फ और सिर्फ इक्कीस सौ पॉइंट का। तो ये थोड़ा सा सेफ हो गया है अभी कि मोमेंटम थोड़े से कम हुए हैं, इसके वजह से हमें ज़्यादा प्रीमियम खाने को मिलेगा। लेकिन सबसे पहले हम बैंक निफ्टी की वीकली कैंडल पे एनालिसिस करें तो स्ट्रॉन्ग बियरिश पैटर्न देखने को मिल रहा है। थर्टी फोर थाउजेंड का स्ट्रॉन्ग लेवल है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा भी हमें ऊपर के साइड पे ध्यान रखना पड़ेगा। तो ऊपर के साइड जो मैं सेल करने में इंटरेस्टेड हूँ वो पीछे थोड़ा आएंगे, और इन लेवल्स को मैं सेल करने में इंटरेस्टेड हूँ thirty six thousand five hundred के आसपास। और नीचे अगर देखिए थर्टी फोर थाउजेंड का लेवल निकाल दे रहा है मंडे को, तो फिर भैया भयंकर गिरावट हमें देखने को मिल सकता है। तो अपन क्या करेंगे, नीचे वैसे जो लेवल बन के आ जाएगा ना, फिर थर्टी फोर थाउजेंड अगर निकल रहा है तो बत्तीस बत्तीस हज़ार वाले रेंज में आ जाएगा बाजार। तो हम अभी स्टार्टिंग में क्या करेंगे, अभी हम स्टार्टिंग में thirty three thousand five hundred को शॉर्ट करके रखेंगे। जिस तरह से हमने आपको एडजस्टमेंट समझाया है, थर्टी थ्री फाइव हंड्रेड हमारा शॉर्ट है। और ये कितने पॉइंट बन रहे हैं यहाँ पे, सॉरी यार थोड़ा सा नॉइज़ है, यहाँ पे हमारा तीन हज़ार पॉइंट ही बन रहा है। लेकिन अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बड़े अच्छे तरीके से ध्यान रखना है कि मान लो कल मार्केट खुलते ही ये थर्टी फोर थाउजेंड का लेवल निकाल दे रहा है, तो आपको इमीडिएट जो है इन लेवल्स पे बाजार आता हुआ मिल जाएगा, इमीडिएट इन लेवल्स पे बाजार आता हुआ मिल जाएगा, जो कि एक दिक्कत वाली बात आपके लिए हो जाएगी। तो आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। ये वाला ऑप्शन उठा के आपको नीचे शिफ्ट करना पड़ेगा और इसको भी उठा के और नीचे लेके आना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे तो आपको प्रॉफिट हो रहा होगा, यहाँ पे हल्का फुल्का आपको लॉस हो रहा होगा, लेकिन देख लेंगे। अभी फिलहाल की घड़ी मेरे लिए ये बिल्कुल सही है, तो ये फिलहाल की घड़ी बिल्कुल सही है, तो अभी हम इसको ही शॉर्ट करने वाले हैं। इवन अगर आपने कोई अगर स्ट्रैंगल बनाया हुआ है तो आप जरूर हमें अपडेट कीजिएगा। इसके पीछे का लॉजिक मैं आपको फिर से समझा दे रहा हूँ कि देखिए मार्केट में जो ट्रेंड है वो बेरिश हुआ पड़ा है, लेकिन ये वाला जो जोन है ना ये बहुत स्ट्रांग जोन है, बहुत स्ट्रांग। कौन सा जोन है ये? थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास का। तो हो सकता है मार्केट नीचे थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास से बाउंस बैक करे और इसी के बीच में कंसोलिडेशन में जाए थोड़ा सा, क्योंकि मार्केट काफी अच्छा खासा फॉल आ गया है मार्केट में ऊपर के लेवल से, तो थोड़ा सा हॉल्ट कर सकता है।
बड़े दिनों से आपको कह रहा था एक ये लेवल एक ये लेवल, इसके बीच में मार्केट है तो मार्केट अच्छा खासा मोमेंटम देगा, वो दिया है। अभी यहाँ से थोड़ा सा होल्ड करता हुआ मिलेगा, अगर होल्ड करेगा तो प्रीमियम हमें बहुत बढ़िया मिलेंगे, राइट। ये हमारा तो अब अगेन आ गए हैं हम Nifty के आसपास। Nifty के पास देखेंगे तो हमारे पास क्या है, बहुत स्ट्रांग लेवल का ब्रेकडाउन हो गया है वीकली टाइम फ्रेम पे और उसके नीचे कैंडल्स क्लोज होने लग गई हैं। वेल एंड गुड है। हमारे पास स्ट्रांग जो सपोर्ट जोन बन रहा है Nifty में वो इसी के आसपास का बन रहा है जो आज का कल का आज का हमारा लो है। अगर Nifty sixteen thousand one hundred thirty का वन हंड्रेड ट्वेंटी का लेवल ब्रेक कर रहा है तो अपकमिंग डेज में हमें अच्छा खासा मंदा देखने को मिलेगा। जो स्ट्रॉन्ग जोन निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है पंद्रह हज़ार नौ सौ के आसपास का। तो हम कहाँ का ऑप्शन सेल करेंगे भाई, यहाँ पे बड़े ध्यान से आपको समझने की बात है। मार्केट बीरिश है, थोड़ा सा नीचे आता हुआ मिलेगा, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसको मिल जाएगा अगर ये पंद्रह पाँच सौ के आसपास आ जाता है तो। पंद्रह पाँच सौ के ऑप्शन की अगर हम बात करें तो वही कितने का चल रहा है एक बार मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे पंद्रह पाँच सौ का ऑप्शन मैं अपने angel broking में लगा ले रहा हूँ, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। पता क्या चक्कर, अगर नहीं भी ट्रेड करते हैं ना तो इस पर पेपर ट्रेडिंग किया कीजिए। थोड़ा सा स्ट्रेटजीज जो हम बना रहे हैं ये एक्चुअल में हमें पैसा कितने वीक दे रही है आपको पता होना चाहिए। तो फिफ्टी फोर रुपीज़ का चल रहा है ये। अगर हमें यहाँ से पचास रुपये खाने को मिल रहा है तो सीधा ढाई हज़ार हो रहा है। आप एक जॉब वाले हैं, आप एक ऑफिस वाले हैं, अगर वन वीक में पाँच दिन में हमें पच्चीस सौ खाने को मिल रहा है एक लाख रुपए लगा के, तो कोई बुराई नहीं है, राइट। और अगर हम बात करें ऊपर के लेवल का, ऊपर का लेवल जो हम रखेंगे वो भी हम थोड़ा सा अपना शिफ्ट कर लेंगे नीचे की तरफ। ऊपर का लेवल जो हमारा रखने वाले हैं हम, वो हम रख रहे हैं थोड़ा सा यहाँ पे कहीं, जो कि हमारा बन रहा है अप्रॉक्स अप्रॉक्स सोलह हज़ार सोलह हज़ार छः सौ के आसपास का। आइए सोलह हज़ार छः सौ का एक बार प्रीमियम हम देख लेते हैं क्या चल रहा है। तो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का प्रीमियम हमारा है। सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का ना रख के आप सेवन हंड्रेड ही रख लीजिए। सिक्सटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का प्रीमियम कॉल का हमारा जो चल रहा है वो चल रहा है अप्रॉक्स सिक्सटी सेवन रुपीज़। तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स आपको एक सौ दस रुपये के प्रीमियम खाने को मिल जाएंगे। अगर पूरे वीक में हमें होल्डिंग करके एक सौ दस रुपये का प्रीमियम खाने को मिल रहा है तो पाँच हज़ार और दस पचपन सौ रुपये का हमें फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रीमियम हमें एक लॉट में खाने को मिल जा रहा है। और हमारा इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है यहाँ पे, हमारा इन्वेस्टमेंट अगर आप दो दो पाँच पाँच रुपये वाले लॉट्स बाय भी कर लेते हो ऊपर सौ रुपये कमाने के चक्कर में, तो भी आपको अच्छा खासा प्रीमियम यहाँ पे मिल रहा है, राइट। तो इस तरह से आप थोड़ा सा पेपर ट्रेडिंग करके इसको देखा कीजिए, ट्राई किया कीजिए। ये हमारा Nifty का स्ट्रेंगल हो गया अपकमिंग वीक का। इस रेंज में बाजार रहने की उम्मीद मैं कर सकता हूँ। और जैसे जैसे अगर ऊपर गया या नीचे गया आपके रेंज को अगर ब्रेकआउट करेगा तो आप बिल्कुल एडजस्टमेंट इसका करेंगे, ठीक। अभी स्टॉक्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहला स्टॉक मैं लूँगा टी सी एस को।
टी सी एस में मुझे एक थोड़ा सा सिनेरियो दिख रहा है कि भैया एक मिनट में थोड़ा सा बाइंग जो है वो आ सकता है, तो हमारा टी सी एस में एक बाइंग का सिनेरियो यहाँ पे मैं लगाऊंगा। अगर मैं देखूँ टी सी एस अभी ट्रेड कर रहा है approx approx three thousand five hundred rupees के आसपास। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा थ्री हंड्रेड का नीचे रहेगा, फोर टू हंड्रेड का नीचे रहेगा, sorry two hundred twenty rupees का, और टारगेट हमारा थर्टी एट हंड्रेड तक का भी हो सकता है। इस पर आप थोड़ा सा नज़र रखिएगा, हो सकता है मार्केट इस वीक कंसोलिडेट करके नेक्स्ट वीक थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करे तो ये ऊपर जा सकता है। बाकी और कोई भी स्टॉक में मैं स्विंग ट्रेड के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मार्केट का सिचुएशन, मार्केट का मोमेंटम थोड़ा सा अच्छा नहीं है, तो चांसेस हो सकते हैं कि मार्केट में कंटिन्यू गिरावट रहे। इसमें भी आप क्वांटिटी कम ही रखिएगा टी सी एस में, क्योंकि बहुत रिस्की हो सकता है अगर मार्केट ने साथ नहीं दिया तो। चलिए thank you यार, होप करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.